आज है गुरुवार और आज होगी श्रीकृष्ण की बात, मुरारी की बात, कन्हैया की बात। नाम अनेक लेकिन काम तो एक ही है। आपकी जिंदगी को कैसे संवारना है, आपका कल्याण करना है। कृष्ण को चमत्कार के लिए जाना जाता है, आप जानते ही हैं। आज उन्हीं के चमत्कारी चित्र की बात हम करेंगे। एक दो नहीं, कन्हैया के वो सात चित्र बताऊंगी जो आपकी समस्याओं को दूर करेंगे। कौन सी समस्या के लिए कौन सा चित्र कहाँ लगाना है, पूरी जानकारी लीजिएगा। साथ ही श्रीकृष्ण और विष्णु जी का वास्तु भी बताऊंगी। आज आपको मुरारी के प्रिय मक्खन से खुद को चमकाने वाली ब्यूटी टिप भी दूंगी। ब्यूटी पार्लर में हजारों का खर्च बचेगा और आज आपके सिग्नेचर में एक छोटा सा बदलाव करना है, आपको सफलता जरूर मिलेगी। आज मैं आपको गुरुवार के दिन के खास श्रीकृष्ण से जुड़े हुए पांच महा उपाय बताऊंगी। पहले महा उपाय की बात करते हैं। क्या आपके पास पैसा नहीं टिकता? अगर पैसा नहीं टिकता तो भगवान श्रीकृष्ण को पीताम्बरधारी कहा जाता है, यानी कि पीले रंग के कपड़े पहनने वाले। इसीलिए थर्सडे को पीले रंग के कपड़े पहने और श्रीकृष्ण को पीले रंग के फूल अर्पित करें। आज गुरुवार है, विष्णु जी का दिन है और विष्णु जी के अवतार श्रीकृष्ण। तो आज मैं आपको कन्हैया की उन सात तस्वीरों के बारे में बताने जा रही हूँ जो बिगड़ता काम बनाएंगी, वो सब दिलाएंगी जिसका सपना आप देखते हैं। आपको बस सही चित्र लगाना है। वो कौन सा है, आइए बताती हूँ। आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि वासुदेव जी छोटे से कन्हैया को टोकरी में लेकर नदी के पार करने वाले फोटो को आप यूज कीजिए। बेसिकली इसको घर में लगाने से घर में कई तरह की, की समस्याएं दूर होने लगती हैं, आपके घर की प्रॉब्लम्स दूर होने लगती हैं। दूसरी तस्वीर, अगर पति पत्नी के बीच बन नहीं रही है तो आपको श्रीकृष्ण की मूर्ति का सहारा मिलेगा। पति पत्नी के कमरे में पूजा स्थल बनवाना या देवी देवताओं को रखना, उनकी तस्वीर लगाना वास्तु के हिसाब से मना है। लेकिन राधा कृष्ण की तस्वीर बेडरूम में लगा सकते हैं जिसमें वो एक दूसरे को देख रहे हों। इससे पति पत्नी में विवाद खत्म होंगे। अब आपकी रसोई को हमेशा अनाज से भरे रखने वाले चित्र के बारे में बता देती हूँ। कृष्ण जी का मक्खन खाता हुआ चित्र रसोई में लगाना वास्तु के अनुसार बहुत शुभ माना जाता है। भगवान श्रीकृष्ण का बांसुरी थामे मुस्कुराते हुए चित्र कारोबार की जगह जैसे दुकान, फैक्ट्री और घर दोनों जगह लगाना चाहिए, जिससे पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। संतान सुख की प्राप्ति के लिए श्रीकृष्ण के बाल स्वरूप का चित्र बेडरूम में लगाइए। ध्यान रहे कि कृष्ण का फोटो स्त्री के लेटने के समय बिल्कुल मुंह के सामने, चेहरे के सामने होना चाहिए दीवार पर।
महाभारत के युद्ध वाली कोई भी तस्वीर आपको अपने घर में फोटो या मूर्ति लगाने से बचना चाहिए। ऐसा होने से घर में कलह बढ़ने की आशंका होती है। भगवान श्री कृष्ण की रासलीला के दृश्यों की तस्वीर को भवन की पूर्व दिशा पे लगाया जा सकता है। इससे प्यार बढ़ता है, पॉजिटिव एनर्जी आती है। कृष्ण जी की कृपा मिल जाए तो जीवन का हर संकट दूर हो जाएगा। आपके लिए बड़े ही काम की जानकारी लाई हूँ। गुरुवार का दिन है और आपको घर में श्रीकृष्ण की तस्वीर या मूर्ति स्थापित करने से पहले क्या करना चाहिए, बहुत जरूरी जानकारी सुनिए। कृष्ण जी को छह चीजें बहुत प्रिय हैं। उसमें से एक है बांसुरी, दूसरी गाय और तीसरी मिश्री, चौथी मोर पंख, पांचवा कमल और छठा वैजयंती माला। इसीलिए जब आप श्रीकृष्ण की मूर्ति को स्थापित करें तो ध्यान रखिएगा उनके साथ ये छह चीजें जरूर हों। जो भी भक्त श्रीकृष्ण को ये छह चीजें अर्पित करता है उसके घर सुख, समृद्धि और ऐश्वर्य की कमी नहीं होती। जानिए कैसे। श्रीकृष्ण को तीन वजह से बांसुरी बहुत पसंद है। पहला, बांसुरी एकदम सीधी होती है, उसमें किसी तरह की कोई गांठ नहीं होती, जो संकेत देती है अपने अंदर किसी तरह की गांठ मत रखो, मन में बदले की भावना मत रखो। दूसरा, बिना बजाए ये बचती नहीं, मानो बता रही है कि जब तक ना कहा जाए तब तक ना बोलो। और तीसरा, जब भी बचती है मधुर ही बचती है, इसका मतलब जब भी बोलो मीठा बोलो। कहते हैं गाय के शरीर में 33 करोड़ देवी देवताओं का निवास होता है। साथ ही गाय सभी गुणों की खान है, इसीलिए श्रीकृष्ण को गाय अति प्रिय है। घर के मंदिर में श्रीकृष्ण के साथ ही गाय और बछड़ा भी रखना चाहिए। मोर का पंख देखने में बहुत सुंदर होता है, इसीलिए इसे सम्मोहन का प्रतीक माना जाता है। मोर को चिर ब्रह्मचर्य युक्त प्राणी समझा जाता है, इसीलिए श्रीकृष्ण मोर पंख धारण करते हैं। मोर मुकुट का गहरा रंग दुख और कठिनाइयां, हल्का रंग सुख और शांति, समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। आगे बढ़ूं उससे पहले एक जरूरी बात, श्रीकृष्ण के सिर पर सुशोभित मोर पंख का बेसिकली वास्तुशास्त्र में बहुत महत्व है। आपके घर में लगा मोर पंख आपकी जिंदगी बदल सकता है। इसके बारे में आपको कल विस्तार में बताऊंगी। अभी आगे बढ़ते हैं। श्रीकृष्ण को कमल भी बहुत प्रिय है। कमल कीचड़ में उगता है लेकिन हमेशा कीचड़ से अलग ही रहता है, इसीलिए कमल पवित्रता का प्रतीक है। कन्हैया को माखन मिश्री बहुत प्रिय है। मिश्री का एक महत्वपूर्ण गुण यह है कि जब भी इसे माखन में मिलाया जाता है तो उसकी मिठास माखन के कण कण में घुल जाती है, उसके प्रत्येक हिस्से में मिश्री की मिठास समा जाती है। मिश्री वाला माखन जीवन और व्यवहार में प्रेम को अपनाने का संदेश देता है। भगवान के गले में वैजयंती माला है जो कमल के बीजों से बनी है। दरअसल कमल के बीज सख्त होते हैं, कभी टूटते नहीं हैं, सड़ते नहीं हैं, हमेशा चमकदार बने रहते हैं। इसका मतलब ये है कि जब तक जीवन है ऐसे ही हमेशा प्रसन्न रहें।
दूसरा, ये माला बीज है जिसकी मंजिल होती है भूमि। भगवान कहते हैं भूमि यानी कि जमीन से जुड़े रहो। कितने भी बड़े क्यों ना हो जाओ, कितने भी ऊंचे क्यों ना बन जाओ, हमेशा अपने अस्तित्व की असलियत को अपने साथ जोड़ के रहो, उसके नजदीक रहो। अब बात करते हैं आज कृष्ण जी से जुड़े हुए दूसरे महा उपाय के बारे में। क्या नौकरी में, क्या जॉब में प्रमोशन नहीं मिल रहा है आपको? सात कन्याओं को घर बुलाकर खीर या कोई सफेद रंग की मिठाई खिलाएं, नौकरी की समस्या जरूर दूर होगी। भगवान विष्णु के दिन आपको विष्णु जी और उनके अवतार श्रीकृष्ण की पूजा के बारे में ज़रूरी जानकारी दे देती हूँ। आपको ये सब पहले शायद नहीं मालूम होगा, लेकिन आज के बाद आपकी ज़िंदगी में बदलाव शुरू होगा। भगवान विष्णु और बाल गोपाल को बिना स्नान और भोग लगाए खुद भोजन नहीं कराना चाहिए। बिना स्नान और भोग लगाए भोजन कराने से बरकत नहीं रहती और परिवार में तरह-तरह की परेशानियां आती हैं। नियमित एक तुलसी का पत्ता भगवान के सिर पर और प्रसाद पर डालकर अर्पित करें। बिना तुलसी के पूजा अधूरी रह जाती है। भगवान ये पूजा स्वीकार नहीं करते हैं। सिले हुए और झूठे वस्त्र धारण करके भगवान की पूजा नहीं करनी चाहिए। पुराने फूल भगवान की मूर्ति पर नहीं चढ़ाने चाहिए। दूसरी बात ये याद रखें कि बासी फूल भगवान के पास नहीं रहने दें। देखिए, भगवान पर जो फूल माला भी होती है वो हर दिन बदलते रहना चाहिए। अब चित्रों की कुछ बात करना चाहती हूँ। कृष्ण जी की तस्वीर की बात तो कर ही ली थी, लेकिन अब कुछ और तस्वीरों का वास्तु जानिए। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर परिवार के सदस्यों की तस्वीर उत्तर दिशा, पूर्व दिशा, उत्तर पूर्व दिशा में लगानी चाहिए। ऐसा करने से परिवार के सदस्यों के बीच प्यार बना रहता है और घर में खुशियां आती हैं। इसके अलावा किसी और दिशा में घर के सदस्यों की तस्वीरों को लगाना अशुभ समझा जाता है। घर की दक्षिण पश्चिम दिशा और दक्षिण पश्चिम दिशा में मरे हुए रिश्तेदारों की तस्वीर लगानी चाहिए। रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा की तस्वीर का होना शुभ माना जाता है, लेकिन अगर रसोई घर आग्नेय कोण में नहीं है तो ऋषि मुनियों की तस्वीर लगाएं। घर में महाभारत, रामायण, युद्ध प्रसंग के चित्र लगाना, क्रोध, वैराग्य, डरावनी कोई भी जानवरों की तस्वीर जो खूंखार पोजीशन में हो लगाना अच्छा नहीं माना जाता। रोता बच्चा, अकाल, सूखे पेड़, कोई भी चित्र नहीं लगाना चाहिए। वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने के लिए घर में राधा कृष्ण की तस्वीर को लगाएं। धन लाभ की कामना करते हैं तो उत्तर दिशा में लक्ष्मी और कुबेर की तस्वीर को आपको लगाना चाहिए। करियर में सफलता प्राप्ति के लिए आप उत्तर दिशा में जंपिंग फिश, डॉल्फिन या मछलियों के जोड़े का प्रतीक चिन्ह लगाइए।
अभी आपको बहुत कुछ बताना है, लेकिन इससे पहले कुछ खास बात जानिए।
समर सीज़न में अगर आप बिना एफर्ट्स किए अपने आप को एक बहुत कंफर्टेबल और ट्रेंडी लुक देना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास क्या कुछ ऑप्शंस हैं ये मैं आपको बता रही हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अलग अलग तरह के आप नेकलेसेस देख रहे हैं और ख़ास बात ये है इन सभी नेकलेसेस की ये कि आप किसी भी अटायर के साथ इनको कैरी कर सकते हैं, चाहे इंडियन हो या वेस्टर्न। अगर आप इन पीसेस की बात करें तो आप देखेंगे कि जो बीड्स हैं वो यहाँ पर बड़े रखे गए हैं और ख़ासतौर पर स्टोन का काम यहाँ पर किया गया है। कलर्स कुछ ऐसे डिसाइड किए गए हैं जो कि लगभग सभी कलर्स के साथ आप इजीली कंपेटेबल हैं। ख़ास तौर पे अगर आप देखेंगे इन पीसेस को तो अगर आप चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा हैवी लुक ना हो तो इस तरह के कुछ मीडियम साइज़ के बीड्स भी आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आप स्टोन वर्क नहीं चाहते हैं तो आपके पास उसके लिए भी ऑप्शंस हैं। आप इस तरह के कॉपर लुक के जो नेकलेसेस हैं आप उनको भी कैरी कर सकते हैं, या फिर इस तरह के पीसेस हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसमें आपको छोटे-छोटे से यहाँ पर बीड्स मिलेंगे और पर्ल बीड्स जब गोल्ड के साथ यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन क्रिएट करता है तो अपने आप में वो खास हो जाता है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा ऐसे पीसेस की तरफ जा रहे हैं जो आप सिर्फ एक हैवी सा पीस पहने और उसके बाद आपको किसी भी और ज्वेलरी की ज़रूरत नहीं पड़े तो आप इस तरह के पीसेस को भी कैरी कर सकते हैं। खास तौर पे ये एक सिंगल कलर्स में रखे गए हैं और इसीलिए आप देखेंगे कि यहाँ पर ग्रीन, ब्लू, रेड जैसे कलर्स रखे गए हैं जो कि सबसे ज़्यादा ब्राइट कलर्स माने जाते हैं। कुछ इस तरह के आपको मल्टी कलर नेकलेसेस भी मिलेंगे। ख़ास बात इनकी ये है कि ये इस तरह से कॉम्बिनेशन इनका रखा गया होता है कि आप किसी भी ड्रेस के साथ कैरी कर सकें, यानी कि बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। कुछ और अगर ऑप्शंस की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे कि आप अगर इन पीसेस को देखें या ख़ास तौर पर अगर आप इन पीसेस को देखें तो आप देखेंगे कि यहाँ पर अगेन जो बीड्स रखे गए हैं वो छोटे रखे गए हैं, यानी कि बीड्स बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, साइज़ इनका बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन बीच में यहाँ पर आपको पार्टीशन दिखेगा और ये जो पार्टीशन है आप देखेंगे कि यहाँ पे ऑल्टरनेट ग्रीन और रेड कलर में यहाँ पर रखा गया है। कुछ इसी तरह का जो आप लेयर्स देखेंगे वो इस तरह के नेकलेसेस में भी देखेंगे। लेयर्स यहाँ पे रखे गए हैं और इस तरह से आपको यहाँ पर फोर लेयर्स में है और यहाँ पर जब आप लटकन देखेंगे तो फाइव लेयर्स का एक नेकलेस यहाँ पर क्रिएट होगा, यानी कि बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिख जाएंगे। बहुत खूबसूरत कलर्स में ये है और साथ साथ में अगर आप थोड़ा सा अपने आप को एक फ्यूजन लुक देना चाहते हैं तो आपके पास उसके लिए भी बहुत खूबसूरत कलेक्शन है। ये देखिए इस तरह के आप मल्टी लेयर मल्टी लेयर और साथ में मल्टी कलर्स नेकलेसेस को भी कैरी कर सकते हैं। ये देखिए, खासतौर पे अगर इन इसकी बात करें तो ये मल्टी लेयर है और कलर्स बहुत सूदिंग है, आपको बहुत ज़्यादा मिक्स एंड मैच की प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। पर्ल एक ऐसा फैशन है जो हमेशा ही इन रहता है और इस तरह से आप छोटे छोटे पर्ल्स के एक बीट क्रिएट करते हुए अगर आप ये थोड़ा सा मल्टी लेयर में चाह मल्टी कलर में चाहते हैं और अगर आप एक सिंपल पर्ल का नेकलेस चाहते हैं तो ये देखिए उसके लिए भी आपके पास ऑप्शंस होंगे। अगर आप थोड़ा सा फ्यूजन लुक देना चाहें तो आपको उसके लिए भी यहाँ पर ब्लैक कलर रखा गया है और कहा जाता है कि ब्लैक कलर अगर है तो फिर आपको बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप किसी भी ड्रेस के साथ किसी भी कलर के साथ उसको कैरी कर सकते हैं। यानी कि बहुत सारे आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिख जाएंगे। साइजेस अलग अलग हैं तो आप अगर एक हैवी लुक चाहते हैं तो आपके पास वो भी होगा। अगर आप एक लाइट सा कलर चाहते हैं जो कि आप दिन में कैरी कर सकें तो आपके पास उसके लिए भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो इस समर सीज़न थोड़ा सा एक ट्रेंडी लुक दीजिए, चाहे इंडियन पहनिए या वेस्टर्न, इन नेकलेसेस को कैरी कीजिए और देखिए कि आप कितनी खूबसूरत लगती हैं।
देर नहीं करते हैं, आपको बताते हैं आज का तीसरा महा उपाय जो जुड़ा है श्रीकृष्ण से। सवाल क्या है, ध्यान से सुनिए। क्या कोई जरूरी काम अटका हुआ है, सॉल्व ही नहीं हो रहा? श्रीकृष्ण के मंदिर में नारियल और 27 बादाम चढ़ाएं और जरूरतमंदों को दान भी करें। आपका बिगड़ा काम जरूर बनेगा। आज मैं आपको दो लकी और दो अनलकी सिग्नेचर के बारे में बताने जा रही हूँ। इनमें से कोई भी आपका हो सकता है। अगर सिग्नेचर सही हो तो खुश रहिए और अगर कुछ गड़बड़ है तो सुधारने की कोशिश कीजिए, क्योंकि उसके बारे में भी बात करूंगी। पहले एक लकी सिग्नेचर की बात कर लेते हैं। जो सिग्नेचर का पहला अक्षर बड़ा बनाते हैं, जैसे कि जैसे सिग्नेचर का जो पहला अक्षर बड़ा बनाते हैं, इनमें अद्भुत प्रतिमा की होती है, मतलब इनके इनका कैलिबर बहुत अद्भुत होता है। किसी भी काम को ये लोग अलग अंदाज से करते हैं और कोई इनको कॉपी नहीं कर पाता। अब एक अनलकी सिग्नेचर की जानकारी लीजिए। देखिए, जिनके सिग्नेचर कटे हुए दिखाई देते हैं वो नेगेटिव विचार वाले होते हैं। जैसे ऐसे अगर कटे हुए सिग्नेचर हैं, ये लोग नेगेटिव विचार वाले होते हैं। इनका कोई भी, ऐसे जो लोग होते हैं, कोई भी काम करने में इनको स्ट्रगल होता है, असफलता इनको पहले नजर आती है, पेसिमिस्टिक होते हैं। अगर आपका सिग्नेचर ऐसे कटा हुआ है तो प्लीज अपने आप को काटिए मत, अपने नाम को काटिए मत, इसका खास ख्याल रखिए, अपने सिग्नेचर में चेंजेस कीजिए। अब बात करते हैं फिर से एक लकी सिग्नेचर की, बात करते हैं एक लकी खास चीज की। अगर पहला अक्षर बनाने के लिए किसी सिग्नेचर के बाद सारे अक्षर छोटे होते हैं, धीरे धीरे वो किसी मुकाम पे पहुंचते हैं। जैसे अमिताभ बच्चन जी का सिग्नेचर है, आप देखेंगे तो वो ऐसे है, तो पहला अक्षर बड़ा, बाकी छोटे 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 होते हैं, तो ऐसे लोग उम्र के साथ साथ मुकाम पे पहुंचते हैं। अब आपको अनलकी सिग्नेचर के बारे में बताती हूँ। जो लोग जल्दी जल्दी, बहुत जल्दी जल्दी और साफ ना दिखने वाला सिग्नेचर करते हैं, उनके जीवन में कई तरह की, की परेशानियों का उनको सामना करना पड़ता है। जैसे अब कुछ नहीं पता क्या कर दिया, ईसीजी जैसा सिग्नेचर। ऐसा करेंगे तो लाइफ भी वैसे ही हो जाएगी, क्योंकि ये आप ही के तो सबकॉन्शियस माइंड का पैटर्न है। इसलिए अपने सिग्नेचर्स को साफ, क्लीन, बड़ा, खूबसूरत कीजिए और काटिए नहीं। अब चौथा महा उपाय क्या है ये जानते हैं। क्या दुकान में बरकत नहीं हो रही है? भगवान श्रीकृष्ण को पान का पत्ता ऑफर करें, फिर इस पत्ते को घर लेकर आएं, उस पर लाल सिंदूर से मंत्र श्रीम लिखें और तिजोरी में रख लें। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, अगर आपके वर्क प्लेस पे मुश्किल आ रही है, आपके अगेंस्ट पॉलिटिक्स हो रही है, मैनिपुलेशन हो रही है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या करें, आपकी इनर आवाज़ ने भी आपसे बात करना बंद कर दिया है, आप इतने नेगेटिव हो गए हैं, ऐसे में अपने डेस्क के नॉर्थ ईस्ट में कृष्ण जी का उपदेश देते हुए फोटो अर्जुन को, जिसमें अर्जुन सुन रहे हैं और श्रीकृष्ण बोल रहे हैं, इंटरनेट पे अवेलेबल है, इसको अपने डेस्क के नॉर्थ ईस्ट पे लगा दीजिए, आपको मैनिपुलेशन आ जाएगी और कोई आपके अगेंस्ट कॉन्स्पिरेसी नहीं कर पाएगा। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से, झटपट मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग पितृ सूक्त का पाठ कल जरूर करें। लक साथ दे रहा है आपका 65%। वृषभ राशि के लोग कल के दिन आप श्री सूक्त का पाठ कीजिए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 63%। मिथुन राशि के लोग गायत्री मंत्र का पाठ करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। कर्क राशि के लोग गाय को रोटी जरूर खिलाइए। लक सपोर्ट कर रहा है आपका 68%। सिंह राशि के लोग जेब में पीला रुमाल रखिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 60%। कन्या राशि के लोग आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। तुला राशि के लोग गणेश जी की पूजा कीजिए आप। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 75%। वृश्चिक राशि के लोग गौशाला में चरी का दान कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66%। धनु राशि के लोग किसी को मुफ्त सलाह ना दें, कल किसी की कोई भी चीज में टांग ना अड़ाएं। लक साथ दे रहा है आपका 55%। मकर राशि के लोग हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। कुंभ राशि के लोग तिल आप पानी में बहाइए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 62%। और मीन राशि के लोग नमक का उपयोग कल के दिन कम से कम करना है। किस्मत साथ दे रही है आपका 58%।
फेसबुक पर हमारे एक व्यूअर विजय अरोड़ा ने अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ शेयर की है। विजय को रात में अनवांटेड सपने दिखते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे कोई फिल्म चल रही है जिसे वो उपाय, जिसका बेसिकली वो उपाय जानना चाहते हैं। विजय जी ऐसा करिए, एक गोल्डन और सिल्वर मिक्स कलर वाली एक छोटी सी किरपान गुरुद्वारे में मिलती है, छोटी सी किरपान अपने बेड साइड के पास रखिए। सेकेंडली, आप रात को चांदी के ग्लास में पानी रखकर सोइए और सुबह उसको पेड़ में डाल दीजिए। और मोरपंख को भी अपने गद्दे के नीचे लगा सकते हैं। ये तीन काम कीजिए, अनवांटेड सपने बंद हो जाएंगे। अब आज का पांचवा महा उपाय क्या है ये जानते हैं। सवाल यह है कि क्या कर्जे से मुक्ति नहीं मिल रही आपको, मुक्ति ही नहीं मिल रही, तो श्रीकृष्ण को धूप, दीप, दिया और साथ साथ पीले रंग के फूल चढ़ाएं और फिर दाहिने हाथ में तांबे का कड़ा पहन लीजिए, प्रॉब्लम सॉल्व होने लगेगी। कल हम बात करेंगे माँ लक्ष्मी की, पावर्टी को घर से निकालने की, वो भी 14 स्पेशल वास्तु टिप्स से। ये सारी स्पेशल इंफॉर्मेशन की बात हम कल करेंगे। अभी मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.